नमस्कार बच्चों, स्वागत है इस सेशन में। चलिए अब दोस्तों इस धाकड़ सीरीज के अगले क्लास में हम लोग आ गए हैं, जहां बेटा मैं आपको आज Word Arrangement को लेकर, कुछ अल्फाबेट अरेंजमेंट को लेकर, कुछ अल्फाबेट सीरीज को लेते हुए आज हम लोग प्रश्नों को करने वाले हैं। तो क्या दोस्तों आप तैयार हैं इस सेशन के लिए? बहुत जोर शोर के साथ, बहुत एनर्जी के साथ मैं इस सेशन को पढ़ाने वाला हूं। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक बार गणेश जी को हम लोग यहां याद करते हैं, ताकि आपके जो भी मनोकामनाएं हैं भगवान उसको पूरा करे और आपका जो भी संकल्प है, आप जिस भी एग्जाम को टारगेट करने जा रहे हैं वो बिल्कुल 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 ठीक आप उसको क्लियर करके जाए। ठीक है, तो आप उसको क्लियर कर लें। तो चलिए साथियों फटाफट से सेशन को स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग बच्चों, स्वागत है दिशा, धीरज, साहिल, विवेक, तुलसी, शशि, स्वाति, सुरेंद्र। चलिए सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आपको इस सेशन में दोस्तों मजा आ रहा होगा, सीख भी रहे होंगे आप, पूरी प्रैक्टिस भी हो रही होगी। जो बातें मैंने आपको कहा था कि कंसेप्ट से पढ़ाऊंगा, पूरा थ्योरी भी बताऊंगा, साथ में हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करेंगे। तो बच्चों स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, कल सैटरडे है जो हम लोग रिवीजन करते हैं बहुत अच्छे, सॉरी कल फ्राइडे है और सैटरडे हम लोग बेटा रिवीजन करने वाले हैं। तो फ्राइडे कल हाई लेवल बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन एग्जाम वाले प्रश्नों को बेटा हम लोग करने वाले हैं। गुड इवनिंग बच्चों, चलिए सभी का स्वागत है। सबसे पहले दोस्तों आप सेशन को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको सबसे पहले कुछ बताता हूं। देखो वर्ड फॉर्मेशन, हर हर महादेव बेटा, जय श्री राम। तो बेटा देखो सबसे पहले यहां क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है वर्ड फॉर्मेशन, शब्दों को कैसे बनाना है। ठीक है, सबसे पहले यहां पर देखिएगा, कैन नॉट बी फॉर्म, नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता। बेटा यहां पर देखिए नहीं बनाया जा सकता। अच्छा एग्जाम में ये सारी चीजें आती हैं, ठीक है ना, ये एग्जाम में सारी चीजें आती है। पहला वाला देखो कैन नॉट बी फॉर्म्ड, नहीं बनाया जा सकता, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे सबसे पहले। तो बच्चों नहीं बनाया जा सकता, और दूसरे में लिखा हुआ देखो जैसे आप देख पा रहे हैं, बनाया जा सकता है, बनाया जा सकता है। तो आज बेटा हम लोग वर्ड के बारे में देख रहे हैं ज्यादातर, ठीक है ना, बनाया जा सकता है। चलिए ये बात आपको दिख रही होगी। तो बच्चों अगर आप नोट्स बना रहे हैं, क्वेश्चन को बना रहे हैं, नोट्स भी कर रहे हैं, तो ये मैं आपको ये बता रहा हूं कि दोस्तों अगर आप इनको अच्छे से नोट कर रहे हैं तो इनसे बाहर आपके एग्जाम में प्रश्न नहीं होंगे Reasoning में, चाहे आप वो किसी भी एग्जाम को क्यों ना टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, सब आपको बहुत सुंदर तरीके से बताया जा सकता है। चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन बेटा हम लोग यहां पर देखते हैं। देखो पहले चीजों को पढ़ लीजिए, डायरेक्शन को ढंग से पढ़ लीजिए क्या लिखा है। गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग। देखो अब आप यहां पर देखोगे बच्चे क्या लिखा हुआ है, नीचे दिए गए निम्न विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। बेटा नहीं बनाया जा सकता लिखा हुआ है can not be formed, can not be formed. और अक्सर ऐसा एक क्वेश्चन एग्जाम में आपको दिख जाता है, ठीक है, हमेशा से आपको इस एग्जाम में आपको दिखेगा ऐसा क्वेश्चन। चलो देखो ऊपर एक वर्ड दिया है बेटा, फटाफट करते हैं, बहुत सारा टाइप आज कवर कराऊंगा मैं आपको। राधे कृष्णा बच्चे, राधे कृष्णा, हाँ, हर हर महादेव, मैगी, अंबिका, आयुषी, रश्मि, विवेक, रवि, अहमद अली, सभी का स्वागत है। चलिए सर मैंने नोट्स बनाया है, कितने बच्चे अच्छे से नोट्स बना रहे हैं बेटा। देखिए आने वाले समय में बहुत कुछ नया आपको दिखने वाला है, ये मेरा आपसे वादा है। पिंकू कुमार, बिल्कुल सिलोगिज्म कराऊंगा, बार बार मैंने कहा है। देखो इंपैसनेबल नहीं बनाया जा सकता बेटा, जो नहीं बनाया जा सकता, जिस वर्ड को नहीं बनाया जा सकता, बोलो ये बात आपको समझ में आती है? जिस वर्ड को नहीं बनाया जा सकता बेटा, इंपैसेबल, देखो तो इंपैसेबल बनेगा क्या? I M P A S S A B L E, impassable तो बन जाएगा, इंपैसेबल तो बेटा बन जाएगा ये। अच्छा अब आप बताओ कौन सा नहीं बनेगा, कौन सा नहीं बनेगा? I M P O double S I B L E, impossible भी बन जाएगा। तो बेटा पेट वालों के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पेट वाले बच्चों के लिए, पेट वाले बच्चों के लिए बेटा आप अपना साउंड बढ़ाइए, यहां से साउंड बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है बच्चे। साउंड में कोई प्रॉब्लम है क्या? मुझे नहीं लगता साउंड में कोई प्रॉब्लम है। बहुत सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं। कौन सा आंसर होगा बेटा, कौन सा आंसर होगा? हाँ कौन सा होगा?
सर कल क्या पढ़ाए हैं? देखिए विनोद, विनोद देख रहे हो ना, बच्चे को यह नहीं पता कि कल क्या पढ़ाए हैं। अच्छा ये बताइए बच्चे, इंपैसिव, इंपैसिव में अगर आप देखोगे तो ये जो वी है बेटा, ये जो वी, वी आपको ऊपर नहीं मिलेगा, वी आपको ऊपर नहीं मिलेगा, इसलिए मुझे लगता है सबका आंसर ठीक है बेटा, सी आंसर, कोई दिक्कत इसमें, कोई डाउट, कोई परेशानी? बोलिए बेटा, क्लियर है सभी को? बता देंगे सारे क्वेश्चन का आंसर। इंपैसिव, ठीक है, चलिए ऑल क्लियर, बहुत सुंदर। बेटा मैं इतनी मेहनत से इतने क्वेश्चंस ढूंढ ढूंढ कर लेकर आ रहा हूं, एक एक चीज आपको कंप्लीट करा रहा हूं, और आप पूछ रहे हैं कल क्या पढ़ाया था, कल क्यों नहीं आए थे आप क्लास में, कहां गए थे आप, कहां बिजी थे, बताइए क्या ऐसा कर रहे थे कि आप बिजी थे रात में 9 बजे? हाँ चलिए बेटा, सेकंड क्वेश्चन, इनडिटर्मिनेट, इनडिटर्मिनेट आपको बताना है बेटा इस सेशन में, आगे चल के मैं चीजें बताऊंगा, ये क्वेश्चन आपको करने के लिए है। डिटरमाइन बेटा, determine, D E T E R M I N E, determine, determine. तो बेटा डिटरमाइन तो बन जाएगा, डिटरमाइन तो बन जाएगा। नेक्स्ट बताइए क्या आंसर होगा बेटा? आपको यह देखना है कौन सा, कौन सा वर्ड ऊपर वाले को मिलाकर नहीं बनेगा। अरे टॉपिक वाइज चल रहा है बच्चे, बिल्कुल टॉपिक वाइज चल रहा है। क्यों नहीं बनेगा? बच्चे बोल रहे हैं सर ये वाला नहीं बनेगा, बी क्यों नहीं बनेगा बच्चों, ये क्यों नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा ये वर्ड ऊपर के लेटर से बेटा क्यों नहीं बनेगा, ये आंसर बताइए क्यों नहीं बनेगा? What is the reason, what is the reason बेटा क्यों नहीं बनेगा? तो आप कहोगे सर यहां पर देखिए आर है, आर है, ई है, टी है, आई है, आई, आई है, एन है, पर सर जी ये यू कहां है, यू इसमें नहीं दिख रहा। जिस बच्चे को नहीं दिख रहा टेलीस्कोप लगाओ, दूरबीन लगाओ, देखिए उससे। हां बेटा यू नहीं है, यू नहीं है, बोलो ओके है, सभी को क्लियर है? हां, because you नहीं है वहां पर। चलो बेटा आगे चलते हैं, ट्रांसपोर्ट पर आते हैं। आज आप बेटा एकदम संकल्प कर लीजिए सर आज जो आप 25 से 30 क्वेश्चन कराएंगे सारे प्रश्नों का आंसर हम ही देंगे। ऐसा कितने बच्चे हैं जिनको लगता है कि आज वो सारे प्रश्न का आंसर बिल्कुल सही सही देने वाले हैं?
हाँ यू एब्सेंट था। बताइए बेटा कौन सा वाला होगा और क्यों होगा, कौन सा वाला होगा और क्यों होगा? तो बेटा ये वाला होगा, बताइए आपको क्लियर है बिल्कुल? ठीक है। तो बेटा एक बात बताइए, T R U, T R U S T, तो आंसर में बेटा फिर से यू नहीं है, तो आंसर कौन सा? सी, सी बिल्कुल क्लियर है। हाँ अगेन यू नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी, चलिए नेक्स्ट फटाफट से। हाँ बहुत सुंदर, चलिए ये आपको समझ में आ रहा होगा बेटा, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है बेटा। आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर में कौन सा नहीं बनेगा? टी ए सी टी नहीं बनेगा, सी एच ए टी नहीं बनेगा, टी ओ आर सी एच नहीं बनेगा, आर आई सी एच नहीं बनेगा, कौन सा नहीं बनेगा बताओ और क्यों नहीं बनेगा फटाफट बताते जाइए। और बेटा आज के सारे प्रश्नों का उत्तर दीजिए। रात में जब आप सोएंगे ना तो आपको लगेगा कि 25 से 30 क्वेश्चन सर ने बहुत अच्छे प्रैक्टिस कराए, और अगर मैं ऐसा ही क्वेश्चन करता रहूंगा तो पेट में या आने वाले वीडियो का एग्जाम हो, आने वाला एसएससी का एग्जाम हो, आने वाला UP Police का एग्जाम है, मेरा आपसे दावा है बेटा 99% क्वेश्चन आप वहां सही करके आओगे। तो बच्चों ये वाला नहीं बनेगा। What is the reason? Reason बताते हुए चलिए, क्योंकि हम लोग कंसेप्ट पढ़ रहे हैं, थ्योरी पढ़ रहे हैं, हम लोग कोई एमसीक्यू नहीं कर रहे हैं। हाँ ओ नहीं है, ओ नहीं है, एमसीक्यू हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोग थ्योरी वाइज चल रहे हैं, कंसेप्ट को पढ़ते हुए चल रहे हैं। हाँ बहुत सुंदर बेटा। स्पेक्ट्रम में, स्पेक्ट्रम से कौन सा वर्ड नहीं बन सकता, कौन सा वर्ड नहीं बन सकता?
बेटा हमें कमेंट दिखाई नहीं दे रहा कौन क्या कर रहा है, इतनी तेजी से बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि हमें पता ही नहीं चल रहा कमेंट में क्या है। हाँ, हमें सिर्फ यह पता चल रहा है सब सी लिखे जा रहे हैं, सी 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 ऐसे लिखे जा रहे हैं। क्यों नहीं, मैं खुद ही कमेंट नहीं देख पा रहा हूं बेटा। कस्टम, कस्टम, हाँ बेटा क्यों? क्योंकि वहां पर ओ, ओ नहीं है, वहां पर बेटा ओ नहीं है। क्लियर है ये चीज? चलिए, ओ ऊपर नहीं है। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत तेजी से आप आंसर कर रहे हो, जल्दी से बताओ। Geography, geography, grab, grab, G R A B, कौन सा वाला आंसर? आंसर कौन सा? बिल्कुल सही। अरे इसमें ए आंसर होगा, ए आंसर होगा। और क्यों ए आंसर होगा बताओ? ए आंसर क्यों होगा बेटा? आप यार रीजन भी तो बताओ ना, आप आंसर देके आगे बढ़ते चले जा रहे हो। रीजन बताओ क्यों नहीं होगा, ग्रैब क्यों नहीं बन सकता बेटा? ग्रैब इसलिए नहीं बन सकता कि बेटा इसमें जो बी है ऊपर मौजूद नहीं है, ऊपर मौजूद नहीं है। आगे ऑनेस्टी, ऑनेस्टी बेटा, honesty, honesty, nest, honed, host, honey, कौन सा वाला होगा ये बताइए, और क्यों नहीं होगा? तो बेटा देखो इसका आंसर, इसका आंसर क्या है जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अरे यार रीजन भी बताओ ना बेटा, आप बेटा रीजन भी बताना क्यों नहीं होगा, ठीक है ना? जल्दी जल्दी बताते चलिए, बस हो गया, खत्म हो गया। हॉनेड, क्योंकि डी नहीं है, क्योंकि बेटा डी नहीं है, हाँ क्योंकि डी नहीं है। चलो फटाफट खत्म हो गया ये टॉपिक, ये वाला टाइप क्लियर है, ये टाइप आपको क्लियर होगा। देखो last question, last second last question है, एक क्वेश्चन मैं करा के इसको खत्म कर दूंगा आपको, टॉपिक ये वाला समाप्त होगा। देखो लाफ्टर, लाफ्टर में गेट, रेट, हेट और ग्रंट। चलो बेटा क्यों नहीं बन सकता? तो अगर आप यहां पर देखोगे आपको एक वर्ड मिलेगा बेटा, कौन सा वर्ड है, कौन सा, कौन सा अल्फाबेट है ये बताओ, कौन सा अल्फाबेट है बेटा जल्दी से बताओ। जो ग्रंट है, ग्रंट, ग्रंट नहीं बनेगा बेटा, डी होगा ना आंसर, आंसर डी होगा बेटा। क्यों? क्योंकि यहां पर देखो आपको एक वर्ड में लेटर मिलेगा एन, एन जो है मौजूद नहीं है, एन मौजूद नहीं है तो डी होगा ना। चलो ये अंतिम, अंतिम क्वेश्चन, इस टाइप का अंतिम क्वेश्चन बेटा, इस टाइप का अंतिम क्वेश्चन है। This is the last question of this type. Fine, we have covered this type, now I will start with the second type of this question. ठीक है ना, थोड़ा सा देखेंगे आप, ये हमेशा एग्जाम में आता है, आपने बहुत बच्चों ने देखा होगा ये क्वेश्चन बेटा। फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क बताओ जल्दी, mark, fame, four, four, four और more, M O R E more, बताओ कौन सा? तो बच्चों आप क्या आंसर कर रहे हैं यार? हाँ बेटा बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ये फोर वाला वहां ऊपर मौजूद नहीं है, फोर वाला ऊपर मौजूद नहीं है। हाँ उसमें जो यू है बेटा, उसमें जो यू है, यू, यू जो है बेटा वो मौजूद नहीं है। आंसर क्या होगा? सी होगा। आंसर क्या? सी। चलो बेटा ये टाइप कवर, क्या कोई ऐसा बच्चा है जिसने नौ के नौ सही क्वेश्चन किए होंगे? नौ के नौ मतलब सारे सही, नौ के नौ क्वेश्चन सही किए हैं। कोई ऐसा है क्या बेटा यहां पर? कोई महारथी, कोई वीर ऐसा यहां पर है, कोई योद्धा यहां पर है जिसने अभी तक के नौ के नौ क्वेश्चन ऑनेस्टी के साथ बताना है बेटा, टीचर से झूठ नहीं बोलना चाहिए।
जल्दी से बताओ कौन सा ऐसा बच्चा है जिसने सारे क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन सही किए हो? बहुत शानदार बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, वाह, बहुत बढ़िया लगा मुझे बच्चों। चलो अब देखो बेटा टाइप टू, टाइप टू में पहचानो, टाइप टू में बेटा पहचानो, मजा, मजा आ गया, बस मजा आ गया बेटा। मेरा पूरे इस क्लास का उद्देश्य यही है कि आपकी एक्यूरेसी बढ़ा देना, आप में कॉन्फिडेंस कूट कूट के भरना, हर तरह का कंटेंट आपको देना, ताकि जब आप एग्जाम में जाएं बेटा तो आपको लगे आप पूरा पूरा क्वेश्चन वहां करके आने वाले हैं। 100% this section is useful for CGL. बेटा मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि सीजीएल के लिए जो अगर आप पूरा सीरीज देखेंगे तो सीरीज सीजीएल में हो सकता है आप 25 के 25 प्री में लेकर आओगे, ठीक है, बिल्कुल 100% विभव। बेटा देखो टाइप टू देखो, अच्छा यहां पर देखो बच्चे, यहां पर देखो कैन बी फॉर्म्ड, क्या समझ में आया? देखो यहां पर जो दिए गए शब्दों से बनाया, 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 यह बात आपको समझ में आई? हाँ बेटा बनाया जा सकता है, जो बनाया जा सकता है, जो बनाया जा सकता है, जो बनाया जा सकता है बेटा, क्लियर है ये चीज, क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया बेटा, चलो आगे, चलो आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, बनाया जा सकता है, क्वेश्चन सबको समझ में आ गया है। हाँ बेटा, मंथ एंड डेज फाइंड करने वाले कौन से क्वेश्चन शिवा सिंह जी बताइए, मंथ और डेज मैंने बताया तो डेज कैसे फाइंड करते हैं, क्या आपने कैलेंडर की क्लास नहीं देखी बेटा? पेट क्लियर करना तो यार बच्चों वाली बात है, आप पांचों के पांचों क्वेश्चन करके आओगे बेटा। Thank you Maggie, thank you, thank you very much. PET के लिए ही तो पढ़ा रहा हूं बेटा, जो पेट का टॉपिक है सबसे पहले पेट का टॉपिक कंप्लीट करूंगा, पेट के पेपर्स कराऊंगा, पेट में जो भी आपका थ्योरी होगा, प्रैक्टिस पेपर होगा, सब कराऊंगा, फिर हम लोग वीडियो की तरफ चलेंगे। बेटा जो बनाया जा सकता है, बनाया जा सकता हूं, कौन सा वाला है जिसको आप ऊपर से बना सकते हैं बेटा, बना सकते हैं। क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कौन सा बनाया जा सकता है जल्दी से बताओ बेटा। एक बात बताओ, कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, ऑपरेशन में बेटा सी कहां से, ये थोड़ी ना बनेगा, ये थोड़ी ना बनेगा बेटा, सी है ही नहीं, सी है ही नहीं ऊपर वाले में।
बेटा दूसरा देखो रोटेशन, रोटेशन कैसे बन सकता है? इतना लंबा चौड़ा वर्ड दिख रहा, R O T A T I O N, और यहां पर दो बार टी है बेटा, दो बार टी, जबकि ऑपरेशन में एक बार टी है, ये भी नहीं बनेगा बेटा, ये भी नहीं बनेगा। ऑप्शन बेटा O P T T T I O N, बेटा इसका आंसर जितने बच्चों ने, मैंने क्या कहा बेटा, आज के प्रश्न में आपको 100% क्वेश्चन कर देना चाहिए, 100% क्वेश्चन, 100% क्वेश्चन का आंसर चाहिए मुझे आपसे। हाँ बेटा इसका बताओ, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन बताओ जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11, कौन सा बन सकता है बेटा, कौन सा बन सकता है इससे, इससे कौन सा बन सकता है बताओ यार। ऐसे प्रश्नों में आप गलती कर रहे हो बेटा, तब मजा नहीं आता है, तब बिल्कुल मजा नहीं आता जब आप ऐसे क्वेश्चन में बेटा गलती कर रहे हो। आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना बेटा, F A R M E, E कहां है बेटा, ऊपर ई थोड़ी है ना, ये ए थोड़ी बनेगा, ए नहीं बनेगा बेटा। अच्छा मोशन, मोशन देखो M O T I O N, बेटा मोशन, मोशन बन जाएगा। बोलो ये बात क्लियर है, मोशन बन जाएगा। आंसर बेटा इसका जिसने मोशन दिया है, मोशन इसका आंसर होगा। अच्छा एक बात देखो, फायरमैन बनेगा क्या बेटा? फायरमैन, देखो फायरमैन में ई है बेटा, ई, ई नहीं बनेगा। नेम में भी ई है बेटा, ये भी नहीं बनेगा। आंसर बी होगा, आंसर बी होगा। हाँ बेटा आंसर बी। बेटा आप लोग कंजूसी बहुत करते हैं, इतना मैं आपके लिए मेहनत करता हूं, आप सेशन को लाइक भी नहीं करते हो। थोड़ा सा अगर आप यहां पर लाइक लिखा होता है उसको अगर आप दबा देंगे ना तो मजा आ जाएगा, टन से दबा दीजिए इसको। वहां लाइक है, कुछ ज्यादा करना ही नहीं है आपको, कुछ नहीं करना, बस वहीं पर आप देखेंगे वीडियो है, लाइक है, मारिए टन, तो मजा आ जाता है एकदम, समझे?
तो टन देवर बजा दो ओकरा, समझला कि ना? ज्यादा कंजूसी मत कर बेटा, कंजूसी करे से कुछ ना होई। लाइक दबावट टन देवर। चलो डिटर्मिनेशन बेटा, determination. Now what is the answer of this word determination? Which word can be formed from this given, given word? Which word can be formed? तो बेटा इसका आंसर होगा टर्मिनेटेड। यही वर्ड है क्या? जल्दी से बताइए। टर्मिनेटेड, हाँ बेटा टर्मिनेटेड होगा, बिल्कुल सही है सभी का। आगे बढ़ते हैं बेटा, एक्सपीरियंस, फटाफट से एक्सपीरियंस बेटा, जल्दी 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 बताइए बेटा। एक्सपीरियंस में कौन सा बनेगा? A E X P I R E, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा? ए ही इसका आंसर हो जाएगा। बोलो ए इसका आंसर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? फटाफट बोलो, क्या बेटा ए आंसर हो जाएगा इसका? A is the answer, okay है। चलिए बहुत सुंदर बेटा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। चलो नॉलेज, नॉलेज, नॉलेज कौन सा बनेगा बेटा? K N O W N, W N, N, N नहीं है बेटा। Godown, godown, G O D O W, तो दो बार ओ है बेटा, दो बार ओ, ये भी नहीं होगा, यह ये भी नहीं होगा बेटा। Wonder, W O N D E R, wonder, wonder नहीं होगा बेटा, वंडर नहीं होगा। गोल्डन बेटा, गोल्डन, तो आंसर डी ही है अब का, जब बचा ही लास्ट में यही है तो यही ना होगा। इसको भी खोजूंगा क्या? इसको खोजना थोड़ी है, लास्ट में बचा ही यही है। चलो फटाफट से बताओ बेटा, फटाफट से, जल्दी जल्दी।
बहुत बहुत आशीर्वाद बेटा, क्वेश्चन को बनाइए। हाँ, कौन सा बनाया जाएगा बेटा? नेशन बनेगा क्या? N A T I O. तो दो बार एन है बेटा, दो बार एन, और हमें नहीं लगता ऊपर दो बार एन है, तो बेटा यहां पर दो बार एन है तो ये तो नहीं बनेगा। दो बार एन, दो बार एन थोड़ी है वहां पर। कौन सा वाला आंसर होगा? बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। आंसर कौन सा? रेडियो, रेडियो। हाँ बेटा रेडियो इसका आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं बेटा। यहां पर देखिए, बताइए बेटा कौन सा क्लियर है? हाँ तो बेटा एक बहुत शानदार इंफॉर्मेशन आपके लिए लेकर आया हूं, तो सब लोग बेटा एक बार ध्यान से सुनिए जो इंफॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। फटाफट से बेटा मैं आपको एक इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। देखिए पेट 2021 के अनुसार बेटा मैं ये आपको बता रहा हूं और एक बहुत अच्छा इंफॉर्मेशन बता रहा हूं आपको, तो आप यहां पर सुनिएगा बेटा। सबसे पहले याद रखिए पेट 2021, पेट 2021 जिन बच्चों ने दिया था उसके अनुसार देखिए बेटा आज जो है अभी वन दरोगा, वन दरोगा का जो है बेटा ये आया हुआ है। देखिए वन दरोगा के 701 पोस्ट, ठीक है, वन दरोगा के 701 पोस्ट आए हैं, ठीक है। तो इसको आप देख लोगे, ये अभी अभी देखिए बिल्कुल अनाउंस हुआ है बेटा वन दरोगा, ठीक है। और उसके कितने पोस्ट है बेटा? 701 पोस्ट है, 701 पोस्ट बेटा आए हुए हैं। ये है आपके पास पूरी जानकारी, ठीक है। तो हाँ इसको देखिए फटाफट से सभी लोग को मैं थोड़ा सा जानकारी दे देता हूं उसमें बेटा। और आप यहां पर देखेंगे तो आप इस साइड में UP triple S C, UP triple S C, UP triple S C बेटा यहां पर इस साइट में आप जाए, ठीक है, UP triple S C dot gov dot in, इसमें बेटा आपको पूरी जानकारी, इस पर पूरी जानकारी बेटा ये मिल जाएगी। तो ये वैकेंसी अभी आज बेटा आई है, ठीक है, ये वैकेंसी आई है, इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। इसके बारे में बेटा सारी चीजें, हाँ, यूपी ट्रिपल एस सी बेटा इस परीक्षा का आयोजन कराएगी, ठीक है। तो मैं कुछ कुछ इंफॉर्मेशन आपको दे दे रहा हूं, आप जाकर देख सकते हैं बेटा इसके बारे में पूरी जानकारी। तो मैं आपको फिर से आपको मिलेगा, बट जो अभी जानकारी जो आई है वो मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। चलिए, अच्छा बेटा यहां पर देखिए सीट्स का जो बंटवारा किया गया है, सीट्स का जो बंटवारा किया है बेटा जनरल के लिए, याद रखिएगा बेटा जनरल के लिए है 288 सीट। तो कितनी बढ़िया बात है बेटा, वन दरोगा के लिए ये पोस्ट आई है, 288 सीट है, ठीक है। एससी के लिए बेटा, एससी के लिए देखिए 160 है बेटा, एसटी के लिए 20 सीट है, अच्छा ओबीसी के लिए बेटा 163 सीट्स हैं, अच्छा ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस के लिए बेटा 70 सीट्स है। ये जो वैकेंसी के डिटेल है बेटा ये मैं आपको थोड़ा दे दे रहा हूं, आप आराम से बेटा जाकर इसको देख लीजिएगा, है ना। बट जितनी जानकारी मेरे पास अभी है उसके अनुसार बेटा मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। अच्छा एज क्राइटेरिया बेटा क्या है, देखो एज क्राइटेरिया जो है ना बेटा, एज, एज 21 वर्ष से 21 ईयर्स से बेटा 40, 40 ईयर्स तक का एज क्राइटेरिया रखा है, 40 ईयर्स तक का, ठीक है बेटा। ये एज क्राइटेरिया है, ये एज क्राइटेरिया है, क्लियर है ये चीज, ठीक है। अच्छा अब आप उसको थोड़ा सा बेटा देखिएगा, क्योंकि मैं आपको जो मेन देखो आयोग अलग से परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम वेबसाइट पर अप, अपलोड करेगा। जो भी बेटा परीक्षा की पूरी जानकारी है ना, पूरी जानकारी परीक्षा का बेटा आयोग अलग से चीजों को पूरा वहां पर आपको अपलोड किया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी कुछ जानकारी है बेटा इंपॉर्टेंट, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। पेट 2021 जितने बच्चों ने दिया था उसके लिए है बेटा, ठीक है। हाँ एसटी का थोड़ा कम सीट है, बट बेटा ये देखो आपको मैंने पूरी जानकारी दे दी। देखो साइट ये है बेटा, इस साइट में आपको जानकारी मिलेगी। अभी बहुत टाइम है, फीस भी बेटा इसका बहुत कम रखा गया है। जैसे मैं देख पा रहा हूं फीस जो है बेटा केवल 25 रुपए है, अनारक्षित 25, सभी के लिए 25 रुपए का शुल्क है बेटा, बहुत ज्यादा शुल्क भी नहीं है। हाँ ठीक है, तो आपको मैंने ये जानकारी बेटा दी है। उसके बाद अब नेक्स्ट मैं पूरा पढ़कर पूरी जानकारी दे पाऊंगा, जितनी जानकारी है बेटा अभी तक मैंने दे दी है, ठीक है। हाँ बेटा जितनी इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो मैंने दे दिया है, क्लियर है ये चीज।
ठीक है। तो बेटा ये जो जानकारी है मैंने आपको दिया है, क्लास अभी आगे बढ़ेगी बेटा हम लोग, ठीक है। और आपने अगर दिया है, देखिए पेट के अनुसार बेटा सारा एग्जाम हो रहा है, तो पेट अब की बार टारगेट करिए, पेट का पूरा जो इस बार हमारा नारा होगा बेटा वो होना चाहिए 90 के पार, 90 के पार होना चाहिए, ठीक है बेटा, 90 के पार होना चाहिए इस बार पेट का पूरा स्कोर। बेटा ये सारी बातें अभी मुझे ठीक से नहीं मालूम है, हालांकि मैं कुछ कुछ चीजें, हाँ कुछ कुछ चीजों की बेटा जानकारी दे रहा हूं, ठीक है। यहां अगर आप देखेंगे, देखो ये, ये जानकारी देखिए बेटा, ये जानकारी देखिए आपको मैं दे रहा हूं, देखो ये जानकारी आप देख लीजिए। देखो यहां पर देखोगे बेटा, देखो विज्ञापन संख्या 6 परीक्षा 2022 है, वन दरोगा मुख्य परीक्षा है, ठीक है। यहां पर प्रारंभिक और ये लिखा हुआ है। अच्छा, ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करना प्रारंभ होने की तिथि 17/10/2022। ये पुराने वाले का बेटा, तो यहां पर देखिए मुख्य परीक्षा वाले के लिए, ठीक है। तो ये सारी जानकारी है बेटा, ये सारी जानकारी है जो मैं आपको दे दे रहा हूं, ठीक है। अच्छा, अब आप यहां पर देख लीजिए बेटा, आ, जो आपको और इंपॉर्टेंट है, ये देखिए, ये शुल्क के बारे में कहा जा रहा है बेटा। यहां जो है देखिए आपको एग्जाम का शुल्क है, ठीक है बेटा, ये एग्जाम का शुल्क है, हाँ ये एग्जाम का शुल्क है बेटा। देखो ये पच्चीस पच्चीस रुपए जो है बहुत नॉमिनल चार्जेस रखी गई हैं, ये मैं आपको बता दे रहा हूं, ठीक है। अभी आवेदन वगैरह सारी चीजें आप वहां पर जाकर डिटेल देख लीजिएगा। अच्छा, यहां पर देखिए बेटा ये दिया हुआ है, ये एज का क्राइटेरिया दिया हुआ है, देखिए ये एज का क्राइटेरिया आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो बेटा यही है, यही डिटेल है जो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग हाँ आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए ओके है बच्चों, चलिए यहां पर देखते हैं बेटा। चलो अब हम लोग क्वेश्चन में आते हैं बेटा, जो कुछ खास सारी चीजें मैंने आपको बताई। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, यहां देखो, हाँ क्वेश्चन कराइए, चलिए हाँ बेटा आराम से पढ़ लीजिएगा। चलिए हाँ अब क्वेश्चन कराते हैं, बिल्कुल आ जाते हैं बेटा। चलिए बेटा अब बाद में हम लोग इसके बारे में डिटेल बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब इसको देखते हैं। हाँ चलो बेटा, बीच में जो डिटेल आया था आपको फटाफट मैंने बता दिया है। हाँ बच्चे ये बताइए फंडामेंटल से कौन सा बनेगा, जल्दी से बताइए। चलिए तो विनोद, बहुत सारे लोग देखिए अब भरने के लिए बिल्कुल उत्साहित हो चुके हैं। कुछ खास जानकारियां जो है वो मैंने आपके साथ साझा कर दिया है। फटाफट अब हम लोग फोकस करते हैं बेटा, सभी लोग यहां पर अब फोकस करिए। हेलो हेलो हेलो, हाँ चलिए बेटा यहां पर फोकस करिए। 16 वाला कर रहे थे क्या हम लोग बेटा? अगर हम लोग 16 वाला कर रहे थे तो मैं वो भी करा दूंगा फटाफट से। कोई बच्चा कह रहा है सर 16 वाला कहां गया? हाँ ये था, ये था बेटा क्वेश्चन नंबर 16। हाँ चलिए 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 बेटा चलिए फटाफट से। तो पूरा ध्यान, पूरी जो आपका फोकस था लेकर आइए यहां पर, ठीक है। रेपुटेशन, रेपुटेशन बेटा कौन सा बनेगा? रेपुटेशन से पॉन्डर बनेगा क्या? P O N, P O N D, D, D नहीं बनेगा, पॉन्डर नहीं बनेगा। क्लियर है बेटा? पॉन्डर तो नहीं बन रहा, देख रहा हूं मैं। चलो रिक्वायर बना बेटा, रिक्वायर बनेगा क्यू, क्यू है तो नहीं बनेगा। रिट्यूर, R E T U R E, दो बार ई है बेटा, दो बार ई है, ये भी नहीं बनेगा। कौन सा बनेगा बेटा जल्दी से बताइए, कौन सा वाला बनेगा? तो बेटा ये देखो tutor, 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 T U T O R, tutor. Clear है आंसर? आंसर क्लियर है बेटा? डी, डी। बेटा देखो अभी कुछ जानकारी मैंने ज्यादा पढ़ी नहीं है, मेरे पास भी अभी अभी जानकारी आई है, तो थोड़ा सा डिटेल मैंने आपको बता दिया है बेटा, बाद में आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मैं भी बता दूंगा जो आपको जानकारी चाहिए होगी। मैं भी कल डिटेल में सारी चीजें आपको बता दूंगा, सुबह की क्लास में भी पता चल जाएगी, ठीक है। अभी बेटा जितना कुछ जानकारी मैंने थोड़ा शॉर्ट में बता दिया है, अभी मैंने पूरी पढ़ी नहीं है बेटा। हाँ बेटा फंडामेंटल जल्दी से बताओ, फंडामेंटल से कौन सा बन जाएगा बेटा? T A M E, T A M E, तो इसका तो आंसर देखो हमें यही मिल गया, टी ए एम ई, तो आंसर कौन सा बेटा? टेम। क्लियर है ये चीज? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चलो ये लास्ट क्वेश्चन है बेटा, ये लास्ट क्वेश्चन इस टाइप का कवर कर लिया हम लोगों ने, ये टाइप बेटा हम लोगों ने कवर कर लिया है, ये दोनों टाइप आपको क्लियर हो गया होगा। हाँ बेटा ये दोनों टाइप आपको क्लियर हो गया होगा। क्या कोई बच्चा ऐसा है जो सीरियसली बता दे बेटा, क्या आपने अभी तक के 18 के 18 प्रश्न, 18 के 18 प्रश्न बिल्कुल सही कर दिए हों? क्योंकि 18वां क्वेश्चन बेटा हम लोग कर रहे हैं अब। बेटा पेट का पेपर तो आपको पता है ना कि आने वाला पेट जो अक्टूबर में होने वाला है।
कौन सा वाला होगा बेटा, कौन सा वाला? अगर आप यहां पर देखोगे तो एल, देखो आप यहां पर देखो म्यूचुअल, म्यूचुअल तो ऐसे भी नहीं होने वाला है। Limitation, L I M I T A T I O N, limitation, answer B, answer B. कितने बच्चों का आंसर है बेटा? बहुत बढ़िया। अच्छा एक बात बताइए बच्चों, आपने बहुत लोगों ने बचपन में, चाहे अभी भी डिक्शनरी का इस्तेमाल करते हैं, पर सीखते हम लोग उस चीज को बचपन में। कितने बच्चों को डिक्शनरी आता है इस्तेमाल करना, जल्दी से बता दीजिए। कितने बच्चों को डिक्शनरी इस्तेमाल करने आता है, जल्दी से बता दीजिए। अच्छा जैसे मैंने लिखा क्रेडिट, मैंने एक वर्ड लिखा बेटा क्रेडिट, ठीक है, फिर मैंने लिखा एक वर्ड फ्रैंक, फ्रैंक, फिर मैंने बेटा एक वर्ड लिखा एप्पल, फिर मैंने एक वर्ड लिखा रिप्लेस, रिप्लेस, अच्छा फिर मैंने एक वर्ड लिखा डिसाइड, डिसाइड, ठीक है। तो एक बात बताओ, जैसे ये वर्ड है one two three four five, five, five word दिया है बेटा, सबसे डिक्शनरी में सबसे लास्ट वर्ड कौन सा आएगा बेटा? लास्ट वर्ड के बारे में पूछ रहा हूं, सबसे अंतिम में बेटा, जब आप डिक्शनरी खोलोगे, जब आप डिक्शनरी खोलोगे बेटा तो सबसे लास्ट वर्ड कौन सा आएगा? बोलो बेटा, सबसे लास्ट। जैसे डिक्शनरी आप खोलते हो तो सबसे लास्ट वर्ड कौन सा आएगा बेटा? सबसे आखिरी में कौन वर्ड मिलेगा? अंतिम में, अंतिम में। चलो बेटा नहीं आता है तो सिखा दिया जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। हाँ बेटा जल्दी से बताइए, सबसे आखिरी में, सबसे आखिरी में जब आप खोलोगे बेटा, सबसे आखिरी में, सबसे आखिरी में बेटा कौन सा आएगा? डिक्शनरी जैसे आपने खोला, पहले ए का वर्ड मिलता है, फिर बी का मिलता है, फिर सी का मिलता है, फिर डी का मिलता है, फिर ई, फिर एफ, फिर जी, फिर एच। तो वैसे बेटा सबसे आखिरी कौन सा होगा? सबसे आखिरी होगा रिप्लेस, रिप्लेस सबसे आखिरी होगा ना, आर वाला सबसे आखिरी होगा बेटा। इसमें से पूछा है कौन सा वर्ड सबसे आखिरी में, तो रिप्लेस होगा, ठीक है। चलो रिप्लेस आएगा बेटा, ठीक है। अच्छा सबसे फर्स्ट वर्ड कौन सा मिलेगा बेटा? सबसे फर्स्ट वर्ड कौन सा मिलेगा सबसे पहले? जैसे आप डिक्शनरी खोलोगे तो इनमें से सबसे पहला वर्ड कौन सा मिलेगा? सबसे पहला, सबसे पहला कौन सा मिलेगा ये बताओ बेटा। A B C D E F. अब आपको डिक्शनरी बताऊं, देख रहे ना विनोद, लड़के कितने नालायक हैं, बच्चे कितने नालायक हैं बेटा विनोद, देखिए बेटा सबसे पहले कौन मिलेगा? सबसे पहले एप्पल वर्ड मिलेगा, सबसे पहले एप्पल, एप्पल सबसे पहले मिलेगा। क्लियर है बेटा? सबसे पहले कौन मिलेगा? एप्पल मिलेगा, एप्पल, ठीक है, सबसे पहले बेटा एप्पल। अच्छा एक बात बताओ बेटा, एप्पल के बाद कौन आएगा सेकंड में? जैसे ये फर्स्ट आ गया, ये फर्स्ट आ गया, सेकंड, सेकंड वर्ड कौन मिलेगा? सेकंड वर्ड एप्पल के बाद कौन सा आएगा बेटा, ये बताओ। सर फाइनली मेरा सिलेक्शन हो गया। कौन बच्चा लिख रहा है, कहां सिलेक्शन हुआ बेटा बताइए थोड़ा सा। हाँ बेटा सेकंड जो है, सेकंड जो है बेटा, सेकंड वाला, सेकंड वाला कौन सा होगा? तो बेटा सेकंड वाला क्रेडिट होगा। अरे सेकंड वर्ड बेटा क्रेडिट होगा ना, क्रेडिट। अरे ये क्लियर है बेटा, सेकंड वर्ड क्रेडिट होगा, ठीक है। अच्छा थर्ड वर्ड बेटा, थर्ड, थर्ड में कौन आएगा? सबसे पहले आप डिक्शनरी खोलोगे एप्पल आ जाएगा, एप्पल, एप्पल को हटा दो बेटा। सेकंड वर्ड में कौन आएगा? सेकंड वर्ड में क्रेडिट आएगा, क्रेडिट हटा दिया। उसके बाद तीसरा वर्ड कौन मिलेगा बेटा? तीसरा वर्ड, हाँ ए बी सी, सी के बाद डी, डी, डी कौन सा वाला होगा? देखो डी में बेटा डिसाइड, डिसाइड आएगा, डिसाइड, ये बात क्लियर है, डिसाइड, ठीक है बेटा, डिसाइड, डिसाइड के बाद डी ई एफ, उसके बाद बेटा चौथा वर्ड मिलेगा फ्रैंक, चौथा वर्ड मिलेगा फ्रैंक, फ्रैंक, ठीक है। और लास्ट पांचवा बेटा आपको होगा रिप्लेस। बोलो क्लियर है ये चीज? चलो अच्छा अब मुझे बताना, अब मुझे बताना बेटा, aeroplane, aeroplane, artist, artist, apple, animal, animal, ठीक है बेटा। एक बात बताओ, जैसे मैंने लिखा यहां पर एक, दो, तीन और चार, सबसे पहले कौन मिलेगा बेटा? सबसे पहले कौन मिलेगा? फर्स्ट वर्ड, सबसे पहला स्थान, सबसे पहले आप किसको पाएंगे? जब आप डिक्शनरी खोलोगे तो बेटा सबसे पहले कौन मिलेगा इसमें से? सबसे पहले कौन मिलेगा? फर्स्ट वाला, फर्स्ट स्थान पर डिक्शनरी खोलते फर्स्ट पोजीशन पे सबसे पहले कौन सा मिलेगा? कौन सा?
हाँ तो बेटा सबसे पहले कौन सा मिलेगा? देखो आप एक बात देखना बेटा, जब आपको दिखे ना, जब आपको दिखे इसमें ए सब में सेम है, ए सब में सेम है, आपको क्या करना है बेटा, आपको क्या करना है पहले यहां पर समझो और समझ में आ गया तो बताना। जब आपको दिख रहा है बेटा ए सब में सेम है, ए को हटा दो, ए बेटा हमारे किसी काम का नहीं है, ए हमारे किसी काम का नहीं है, ठीक है। ए बेटा बिल्कुल यहां पर ऐसे ही लगा हुआ है जैसे लाइफ में एक तरफा प्यार, अच्छा मतलब क्या क्या बोल दिया मैंने, हाँ लाइफ में बेटा मतलब कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिसका हमारे लाइफ में कोई लेना देना नहीं होता है, सिर्फ परेशान करने के लिए आता है, ठीक है, सिर्फ परेशान करने के लिए आता है। तो बेटा सबसे पहले पोजीशन में कौन सा मिलेगा? एरोप्लेन, एरोप्लेन, ठीक है बेटा, एरोप्लेन, बोलो क्लियर है? हाँ बेटा सेकंड पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन में देखो तो सबसे पहले देखो ई आएगा बेटा, सबसे पहले ई वाला, ई के बाद कौन सा मिलेगा बेटा? ई के बाद, हाँ ई के बाद बेटा अगर आप देखोगे ना तो एन, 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 तो एनिमल मिलेगा बेटा, एनिमल, बोलो सबको क्लियर है? एनिमल मिलेगा, एनिमल। तो जो कॉमन होता है बेटा, जो सब में लगा है वो सब में लगा हुआ है, सब में लगा हुआ है तो हमारा क्या काम का है ना, जो सबका है उसको हटाओ। अच्छा अब देखो बेटा, अब एन के बाद पी आता है, पी, तो बेटा यहां थर्ड पोजीशन में, थर्ड पोजीशन में बेटा एप्पल, एप्पल, बोलो थर्ड पोजीशन में एप्पल। और बेटा फोर्थ पोजीशन में, फोर्थ पोजीशन में क्या होगा? फोर्थ पोजीशन में बेटा आर्टिस्ट होगा, आर्टिस्ट। चलो अब आप यहां पर बताओगे बेटा, पहला M A P L E, M A N G O, M A R I E, चलो ये लिखा है बेटा, बताओ इसको मैं रेड से लिख देता हूं, मैनेज।
चलो आप बता दो डिक्शनरी में पहले कौन आएगा, कैसे आएगा बेटा, ये बताना है आपको डिक्शनरी में पहले कौन आएगा, पहले ये बताना है आपको किस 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 तरीके से आएगा, जल्दी से बताओ बेटा, बताओ जल्दी से किस तरीके से आप इसको ये करोगे। देखो हम लोग क्या करते हैं बेटा, ये सबका है, जो सबका है वो किसी का नहीं होता, ये सबका है, जो सबका है वो किसी का नहीं होता, ठीक है। अच्छा अब आप एक बात बताओ बेटा, सबसे पहले, सबसे पहले देखो बेटा यहां पर ये, ये दोनों सबसे पहले आएंगे क्योंकि बेटा एन एन है। देखो एन यहां भी है बेटा, एन यहां भी है, तो आप क्या करते हो, जो सबका है वो किसी का नहीं होता, ये दोनों का है, हटा दीजिए। तो बेटा सबसे पहले, सबसे पहले बेटा कौन आएगा, देखो अब ये ए आएगा, इसका मतलब बेटा सबसे पहले अगर आप देखोगे ना तो सबसे पहले लेटर आएगा मैनेज, मैनेज बोलो सबसे पहले आएगा बेटा मैनेज। क्लियर है ये चीज बेटा? अब मैनेज के बाद तो इसी का नंबर लगेगा क्योंकि ये दोनों हम लोगों ने रखा है। तो बेटा अब आ जाएगा मैंगो, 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 ठीक है बेटा। अब आप यहां देखो ये पी है, ये आर है, कुछ लोग होते हैं ना जो सबके होते हैं, तो एक्चुअल में वो किसी का नहीं होता। तो चलो बेटा तीसरा maple, maple, M A P L E, maple. अब बेटा यहां पर एम ए आर आई ई, बोलो ये बात क्लियर है बेटा, ये बात क्लियर है? ओके लिख दो बेटा, सबको क्लियर है तो। जितने बच्चों को समझ में आ गया बेटा एक ओके का मैसेज छोड़ दोगे ना तो मैं अब क्वेश्चन कराऊंगा, ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। जल्दी से बोलो जितने को समझ में आ गया बेटा, जिनको जिनको समझ में आ गया है, मैं बार बार कहता हूं कि बोर्ड में फोकस करिए। हाँ बेटा सबको क्लियर है, बहुत सुंदर। हाँ तो बेटा जो कॉमन होगा उसको हटाने के बाद देखते हैं। ओके रिपोर्ट है, चलो बहुत सुंदर बेटा, ओके रिपोर्ट है। तो ओके रिपोर्ट है तो फटाफट से देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है, फटाफट से देखो बेटा। हम्म, बेटा आप जिसको समझ में नहीं आ रहा क्या कर सकते हैं बताओ। प्रत्येक प्रश्न में पांच शब्द दिए गए हैं, कौन सा निम्नलिखित शब्दों का अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करेगा? ठीक है, अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार बेटा, अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार। चलो देखो यहां पर, बताओ बताओ बेटा जल्दी से बताओ।
बेटा अभी तो आधा आधा क्वेश्चन पूरा बाकी है। जितने क्वेश्चन मैं आज लेकर आया हूं ना उसके आधा ही क्वेश्चन कराया हूं मैं अभी, अभी हाफ बाकी और आप अभी से थक गए बेटा। अभी आप देखिए मैं पूरे एनर्जी में हूं, अभी तो फिर से मामला पड़ेगा बेटा। ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है बेटा। ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, देखो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले देखो कि कॉमन कितना है, जो सबका है, जो सबका है उसको हटा दो। एस पी I N सबका है, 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 एस पी I N सबका है। तो बेटा ये एस पी I N जो है, ये एस पी I N को देखना ही नहीं है बेटा। ये एस पी I N ना सब में है, सब में, और जो सबका होता है वो किसी का नहीं होता है। हमारे लिए अब क्या बच गया, देखो सबसे पहले आप देखो बेटा, सबसे पहला पोजीशन पे ये आएगा, सबसे पहले पोजीशन पे ये आएगा, मतलब बी सबसे आगे होगा बेटा, बी सबसे आगे होगा, बी वाला सबसे आगे, बी वाला बेटा सबसे आगे। बोलो बोलो ये बात क्लियर है बेटा? अब आप सेकंड पोजीशन में देखो, जब ए हट गया, जब ए हट गया, ए के बाद कौन आएगा बेटा? ए के बाद पहले ई वाला आता है बेटा, ई, और ई के बाद फिर टी वाला आता है। तो देखो बी के बाद, बी के बाद बेटा ए वाला आएगा, ए। तो बी के बाद ए तो इसी में है ना, इसको हटा दो बेटा, बी आंसर, बी आंसर। अरे ए कैसे आएगा बेटा, बी आंसर आएगा बेटा। पहले देखो, पहले ए आएगा, ए के बाद ई आएगा, तो B A, sorry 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 sorry, अरे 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 बहुत बड़ा blunder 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 बेटा, ब्लंडर हो गया, ब्लंडर हो गया बहुत, sorry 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 sorry, ये ये बेटा ब्लंडर, ब्लंडर हो गया। ओ हो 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 हो, देख रहे हो ना विनोद कहां कहां ध्यान चला जाता है। देखो पहले बेटा बी, पहले बी, बी के बाद ई बेटा, बी के बाद ई, हाँ ए, ए के बाद बेटा, ए के बाद डी, ए के बाद D, sorry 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 sorry, अरे बहुत बहुत माफ कर दीजिए बच्चों, माफ कर दीजिए, कैसे ये पाप हो गया मुझसे, सॉरी, बहुत बहुत सारी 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 सर, भूल माफ की जाती है, पाप माफ नहीं होता है। बेटा अमिताभ बच्चन बनोगे क्या? अरे मारोगे क्या? मार ही डालोगे। चलो जल्दी से बताओ।
अरे हाँ महापुरुष, क्षमा कर दीजिए मुझे बेटा, जो जो क्षमा कर देगा ना उसके घर पर मैं एकदम बढ़िया सा कैडबरीज का एक डब्बा आपके यहां पार्सल करूंगा। जल्दी से बताओ कौन कौन क्षमा कर दिया है मुझे। हाँ बेटा ये बताओ बेटा, इसमें अगर आप देखोगे ना B U T, B U T बेटा, बी यू टी, तो बी यू टी यहां पर भी गया बेटा, बी यू टी यहां पर भी गया बेटा, बी यू टी यहां पर भी गया। जो कॉमन है बच्चों, जो कॉमन है वो चला जाएगा। अच्छा उसके बाद आप देखोगे बेटा सबसे पहले, सबसे पहले कौन सा मिलेगा हमें, तो बेटा सबसे पहले देखो सी वाला मिलेगा, ये वाला सबसे पहले पोजीशन पे आएगा, ये सबसे पहले पोजीशन पे आएगा तो सी होगा बेटा, सी होगा, ठीक है। अच्छा यहां पर टी, टी, यहां पर एल है, यहां टी है, तो बेटा फिर एल वाला आएगा। मतलब सी के बाद अगर बेटा सी से स्टार्ट होगा तो ये और ये तो होगा नहीं, ये और ये तो होगा नहीं। हाँ अब बेटा सी के बाद देखो सी, सी के बाद टी नहीं आएगा, सी के बाद टी नहीं, टी नहीं, एल, तो बेटा अब ये, ये आएगा, अब ये, ये, तो सी के बाद बी आएगा बेटा, सी के बाद बी आएगा, ये वाला हटा देते हैं। क्लियर है सभी को? हाँ कह रहा है बेटा एक कि यहां सर दो लोग देख रहे हैं तो दो डब्बे भेज देना। वाह वाह गुरु वाह बेटा, तुम तो Reasoning टीचर से ही Reasoning लगाने लगे हैं, धन्य है महापुरुष आप। देख रहे हो ना विनोद, Reasoning के टीचर से Reasoning लगा रहा है, तर्क लगा रहा है। चलिए बेटा अच्छी बात है, डबल लाइक चाहिए आपके यहां से। बेटा बोलो क्लियर, क्लियर है सबको? बेटा जल्दी बताओ क्लियर है आप क्या? जल्दी जल्दी इस, इसको टॉपिक को खत्म करें बेटा, इस टॉपिक को फटाफट खत्म करो। सी आर यू सबका है, इसका मतलब किसी का नहीं है। जो सबका होता है वो लाइफ में किसी का नहीं होता। ये बहुत बड़ा रोना है भाई, हाँ तो बेटा C R U, C R U खत्म करते हैं बेटा। सी आर यू खत्म करने के बाद C U R, C R U खत्म करने के बाद एम है, एस है, आई है, डी है। तो बेटा सबसे पहले डी होगा, सबसे पहले डी होगा, यहां भी डी सबका है। चलिए तो सब में डी हो गया बेटा, ये तो खत्म हो गया। अच्छा डी के बाद कौन आएगा बेटा? डी के बाद आप देखो आई आएगा। देखो डी होता है चार, आई होता है बेटा नौ, नौ तो नौ वाला आएगा ना, नौ वाला आपको पता है आई का पोजीशन नौ होता है। तो बेटा डी के बाद ए होगा, ए होगा तो ये भी नहीं होगा। चलिए अब यहां पर देखो बेटा आई, आई वाला खत्म हो गया। आई के बाद बेटा देखो ये पी है, ये एस है, ये एम है, तेरह होता है। तो D A E, D A E, तो बेटा डी ए ई होगा तो इसको भी हटा दो। उसके बाद आप देखोगे बेटा कौन, तो पहले पी आएगा, पी पी, तो बेटा ये वाला फिर आएगा, तो डी ए ई, उसके बाद बी, उसके बाद बी, तो फिर C, answer B, answer B. हाँ बहुत सुंदर बच्चों, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। हाँ बेटा क्लियर है यह बात। चलो ये लास्ट क्वेश्चन है बेटा, ये लास्ट क्वेश्चन है बेटा, ये लास्ट क्वेश्चन है बेटा, ये लास्ट क्वेश्चन है। कब तक आएगा डिब्बा ये तो बेटा कोरियर वाला बताएगा ना बेटा। R U M, R U M, R U M, R U M, बेटा यहां पर R U M, R U M हटा दीजिए। सबसे पहले कौन बेटा? सबसे पहले बी, सबसे पहले बी, ए वाला हटा दीजिए। ए के बाद बेटा बी, बी, बी वाला, तो बेटा बी के बाद ए, बी के बाद ए, देखो ये ऑप्शन नहीं, ये ऑप्शन नहीं, ये ऑप्शन नहीं, आंसर बी। आंसर कौन सा बेटा? बी। सबको क्लियर है? बोलिए बेटा सबको क्लियर है? चलिए अब बहुत सुंदर क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं बेटा, बहुत सुंदर क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं, आराम से समझो, आराम से समझो। वीडियो, वीडियो के लिए ज्यादा वीडियो स्पेशल क्वेश्चन है, बात आप याद रखिएगा। ये क्वेश्चन बेटा वीडियो स्पेशल करा रहा हूं मैं वीडियो के लिए, थोड़ा सा लेवल अच्छा है इस क्वेश्चन का, बताइए बेटा। टाइप चेंज कर दिया, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ गए, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ गए हैं।
प्रीति जी सुबह 10 बजे इसी चैनल पे होती है। चलो पूरे सेशन में एक गलत नहीं हुआ, सेशन अभी स्टार्ट है बेटा अभिषेक, सेशन चल रहा है। यदि वर्णमाला के अक्षरों को क्रम में लिखा जाए, क्रम में लिखा जाए तो नीचे दिए गए विकल्पों में से अर्थपूर्ण शब्द लिखिए, अर्थपूर्ण शब्द लिखिए। बताओ बेटा क्या होगा। देखो अगर आप यहां पर देखोगे 5 का मतलब होता है ई, बेटा 18 का मतलब होता है आर, आर, 5 का मतलब होता है बेटा ई, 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 8 का मतलब होता है एच, एच, 1 का मतलब होता है बेटा आपको पता है ए, और बेटा 3 का मतलब होता है सी, सी, और 5 का मतलब होता है बेटा ई। कोई अर्थपूर्ण वर्ड बेटा नहीं बना, कोई अर्थपूर्ण वर्ड नहीं पता। चलो 20 को देख लो बेटा, 20 को देखो, 20 को अगर आप देखोगे, 20 को सेकंड बी वाले को, बी वाले को, तो 20 क्या होता है टी, 5 क्या होता है ई, 1 क्या होता है ए, 3 क्या सी, 8 क्या एच, 5 क्या ई, और बेटा 18 क्या आर। बेटा पेट वाले के लिए तो अच्छी बात है ना, ज्यादा बढ़िया आपको ये हो जाएगा। मैं कह रहा हूं ये क्वेश्चन वीडियो में भी आ सकता है, वीडियो में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, मैं ये बोल रहा हूं। आप सीखोगे तो आपको कोई नुकसान थोड़ी करेगा, ये तो बहुत अच्छे क्वेश्चन है आपके लिए। बेटा यहां पर आपने एक चीज देखा है, क्या आपने इस बात को गौर किया है कि अक्षरों को क्रम में, देखो बेटा अक्षरों को क्रम में लिखा जाए, यदि वर्णमाला के अक्षरों को क्रम में, यह बात आपने देख ली होगी। हाँ बेटा बी टीचर, चलो आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो, बताओ बेटा, देखो वर्णमाला के अक्षरों को क्रम में लिखा जाए, बेटा अक्षरों को क्रम में लिखा जाए, पहले यहां देख लो और क्लियर हो जाए तो बोलना हां सर। बेटा ये पहली क्लास में याद कराया था आपको, पहली क्लास में बेटा याद कराया था ये सारी चीजें।
बेटा तेरह, तेरह का क्या होता है? देखो तेरह का होता है एम, आठ का होता है एच, नाइन का होता है आई, आई, सत्रह का होता है क्यू, बेटा क्यू, और चौदह का होता है, देखो चौदह का होता है बेटा एन, और बाईस होता है वी, वी। बेटा ये कोई वर्ड नहीं बना, M H I Q N V, कुछ नहीं बना, कुछ नहीं बना बेटा, कुछ भी नहीं बना। ठीक है बेटा, अब आप यहां देखो, ये वाला, ये वाला देखो, एक, एक का क्या होगा ए, बारह का क्या होगा बेटा एल, एल। अच्छा ये सात का क्या होगा जी, बेटा ये पांच का क्या होगा ई, ये देखो बी, बेटा बी, अट्ठारह का क्या होगा आर, और बेटा इसका क्या होगा ए। कुछ बना क्या जल्दी से बताओ, कुछ बना क्या? तो बेटा बिल्कुल देखिए बना है, कौन सा बना है? अलजेब्रा, अलजेब्रा बना है, अलजेब्रा बना है बेटा। अगर आपको ये क्लियर है, देखो ये एक आपका टेस्ट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कौन बताने वाला है बेटा पहले ये बताइए, टेस्ट ले रहा हूं मैं इस क्वेश्चन से। चलो बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इसको देखो, टेस्ट ले रहा हूं। नवजोत सागर जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपको समझ में आ रहा है। पूरे क्लास का मोटिव बेटा यही है कि आप ज्यादा बोर भी ना हो और अच्छे से चीजें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए, ठीक है। तो अगर आपको चीजें समझ में आ रही है तो इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकता। इस धाकड़ सीरीज के पीछे का बेटा जो कंसेप्ट है वो यही है कि मैंने कहा था कि पूरी चीजें आपको टॉपिक वाइज बिल्कुल पढ़ाऊंगा, है ना, और सारी चीजें क्लियर करा के कराऊंगा, काफी सारे एग्जाम्पल भी साथ साथ रखूंगा। कल से कौन सा टॉपिक होगा बेटा? कल से थोड़ी हाई लेवल कोडिंग डिकोडिंग के कुछ और प्रश्न हैं जो अच्छे एग्जाम्स में आते हैं, उनको टारगेट करेंगे। कल, कल कोडिंग डिकोडिंग की बेटा आखिरी क्लास होगी और हाई लेवल वाली क्लास होगी। बेटा देखो इसका आंसर कौन बताएगा? अच्छा एक बात बताओ बेटा, कितने लोगों को याद है? देखो यहां पर सुनो, पहले कान खोलकर सुनिए, आंख खोलकर देखिए बेटा। देखो अवरोही क्रम में संकेत रूप में, देखो पहले यहां देखो अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम में देखो यहां पर डिसेंडिंग ऑर्डर में बेटा, डिसेंडिंग ऑर्डर में।
बेटा क्या लिखा हुआ देखो, पहले डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। इसका मतलब क्या होता है पता है? देखो यहां पर देखो 25 बेटा 25, यहां पर देखो 22, यहां पर देखो 15, यहां देखो बेटा 13 और यहां देखो 11। बेटा अगर इधर से चलोगे ना, इधर से, इधर से, तो बी जो होता है ना बेटा 25 नंबर पर बी आता है, बी, बी आता है बेटा, 25 नंबर पर बी आता है। बोलो ये बात समझ में आया? कहां से? दाएं साइड से बेटा, दाएं साइड से अगर 25 नंबर चलोगे, घटते क्रम में चलोगे बेटा, तो 25वें नंबर पर बी आता है, बी। देखो आपको मैं समझा रहा हूं, नहीं वाई नहीं बेटा, डिसेंडिंग ऑर्डर से 25 नंबर में बी, और बेटा 22 नंबर लिखोगे ना, 22 नंबर, इसको क्या करो, देखो इसको क्या करो, सबको 27 से घटाओ बेटा, 27 से घटाओ। देखो 27 माइनस 25 कितना, 2, 2 क्या होगा, बी होगा। अच्छा देखो ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से देखो, 27 माइनस 22, 27 माइनस 22 5, 5 क्या होगा बेटा, ई होगा। देखो 27 माइनस 15 बेटा, 27 माइनस 15 कितना होगा, 12, 12 एल होगा। अच्छा 27 माइनस 13 बेटा कितना होगा, 14, 14 होगा एन। और 27 माइनस 11 बेटा 16, 16 क्या होगा, पी होगा, पी, पी होगा। पहले यहां देखो, हाँ अपोजिट, तो ये कुछ भी नहीं बना बेटा, ये कुछ भी नहीं बना है, अपोजिट बोला, अवरोही क्रम में संकेत के रूप में। हाँ सभी को 27 से माइनस करो बेटा, सभी को 27 से माइनस करो। अच्छा अब यहां देखो, अब इसको देखो, हाँ बेटा देखो यहां पर 11, 11, फिर देखो 15, फिर देखो बेटा 26, फिर देखो 13 और फिर देखो 22। बेटा 27 में से 11 को माइनस करो, 27 में से 11 को माइनस करोगे 16, 16 पी होगा बेटा, पी। बेटा 27 में से 15 को माइनस करो, 15 को, 15 को माइनस करोगे बेटा 12 आएगा, 12 एल होता है, एल। बेटा 27 में से 26 को माइनस करो, 27 में से 26 को एक आएगा बेटा, एक को लिखो ए, ए। बेटा 27 में से 13 को माइनस कर दो, 14 आएगा, देखो एन हो जाएगा बेटा, एन हो जाएगा। अब बेटा 27 में से 22 को माइनस कर दो, 5 हो जाएगा, 5 ई हो जाएगा। बोलो समझ में आई क्या, क्लियर है क्वेश्चन? बेटा इतना बढ़िया तो ट्रिक बता दिया, 27 में से खाली माइनस कर दीजिए आंसर हो जाएगा। इससे बढ़िया ट्रिक और क्या बताऊं, बताओ आप।
बेटा 27 में से सबको माइनस करते जाओ, लिखते जाओ, बहुत सिंपल है। 27 में से 11 माइनस करोगे 16, पी होगा। 27 में से 22 माइनस करोगे 5 आएगा, ई होगा। इससे सिंपल और क्या होगा बेटा? आंसर कौन सा होगा? ये होगा, ये होगा। चलिए बहुत सुंदर बेटा, ये तीन क्वेश्चन थे जो बहुत अच्छे थे। अब फटाफट से बेटा, अब फटाफट से 10 क्वेश्चन मैं और पूछ रहा हूं, 10 क्वेश्चन और मैं पूछ रहा हूं फटाफट से। 10 क्वेश्चन बहुत जबरदस्त वाले पूछने वाला हूं मैं। 10 क्वेश्चन बेटा जबरदस्त वाले। आरती आपने नहीं पढ़ा लगता है, पहली क्लास आपने नहीं करी है, तभी आप पूछ रहे हैं 27 से क्यों करते हैं। आपने पहली क्लास नहीं पढ़ा है लगता है बेटा। अभी 10 क्वेश्चन कराऊंगा बस खत्म हो गया। बेटा जो बच्चे ने पहली क्लास नहीं की है ना कोडिंग डिकोडिंग की, वो यही बात पूछेगा कि 27 से क्यों करते हैं। बेटा देखो के, के के बाद एन, एन के बाद क्यू, के का होता है बेटा 11, 11 के बाद 14, 14 के बाद 17, तो 11 प्लस 3 17, 14 प्लस 3, तो 17 प्लस 3 करना पड़ेगा बेटा 20, 20 क्या होगा टी, मतलब आगे जो आएगा आंसर उसमें आएगा टी, तो बेटा टी आएगा तो ये दोनों तो नहीं हो ये तो नहीं हो सकता ना। बोलो जल्दी जल्दी बताओ किसको समझ में आया। हाँ बेटा देखो पहला है 16, 16 नंबर देखो बेटा 16, 16 के बाद बेटा 25, 25, 25 के बाद बेटा 36, 36, तो बेटा ये 4 का स्क्वायर है, 4 का स्क्वायर, ये बेटा 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, हाँ बेटा ये 6 का स्क्वायर है, बताओ ये 6 का स्क्वायर है, तो बेटा आगे क्या होगा, आगे होगा बेटा 7 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर 49 होता है बेटा, 49 होता है, 49, तो 81 नहीं होगा, 81 नहीं होगा, 81 नहीं होगा बेटा। अब देखो डी, बेटा यहां देखो डी, डी के बाद एफ, एफ के बाद एच, बेटा डी, डी के बाद एफ, एफ के बाद एच, तो डी से प्लस दो कर दो बेटा, दो कर दो यहां भी और दो कर दो यहां भी, तो एच के बाद बेटा ये जे होगा, जे, तो यहां पर देखो 49 और बेटा जे, जे, बोलो समझ में आया है क्या?
चलो बेटा बोलो क्लियर है? कॉपी निकालो थोड़ा सा। बेटा देखो यहां पर तीन चीजें हैं, देखो यहां पर पहले बताओ 20 के बाद 15, 15 के बाद बेटा 11, 11 के बाद बेटा आर, 8। बताओ 20 से 15 गया बेटा, क्या किया है? माइनस पांच किया है। बोलो ये समझ में आया? बेटा यहां पर देखो माइनस चार किया गया है, बोलो ये समझ में आया? बेटा यहां देखो, यहां माइनस तीन किया गया है, तो आगे क्या करोगे बेटा? माइनस दो करोगे। बोलो ये समझ में आया है? पहले बेटा अगर माइनस दो करोगे तो क्या आएगा? छह आ जाएगा, छह। बोलो ये बात कितने बच्चों को क्लियर है? हाँ बच्चों अब आप मुझे ये बताना, यहां पर जी है, जी, जी के बाद एच है, एच, एच के बाद बेटा आई है, आई, आई के बाद जे है, जे, तो जे के बाद क्या होगा? के होगा ना बेटा, के हो जाएगा सिक्स के, सिक्स और के, तो बेटा सिक्स के अगर आप देखोगे तो ये हटा दीजिए। अच्छा यहां देखो बेटा टी, टी के बाद एस है, टी के बाद एस, माइनस वन हुआ कि नहीं? ये बीस होता है, ये उन्नीस होता है। बेटा एस के बाद आर है, आर, उल्टा चलो, टी से पहले एस, एस से पहले आर, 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 बताओ बेटा। अच्छा आर से पहले बेटा, आर से पहले क्यू है, क्यू, तो क्यू से पहले क्या होता है बेटा? क्यू से पहले क्या होता है? पी होता है, पी, सिक्स के पी। बताओ क्लियर है?
ये इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन सभी को समझ में आया है बच्चों, ये बताओ क्या ये क्वेश्चन सभी को क्लियर है? वीडियो में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन थे, आप देखोगे वीडियो में बेटा ऐसे तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, तीन क्वेश्चन वीडियो में विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर वाले में। बेटा देखो ए बी सी डी और ई, तो बेटा एक तो ई होगा, ई, ये बात आपको सभी को समझ में आ गया होगा। A B C D E, A B C D E, तो बेटा ये ई तो सबको क्लियर होगा, ई वाला सबको क्लियर हो गया होगा। अच्छा एक बात बताओ बेटा, सबसे आखिरी वाला देखते हैं, आखिरी वाला Z Y Y X X बेटा डब्लू, उल्टा चल रहा है देखो, Z Y X W, W से पहले बेटा क्या होता है, वी होता है, वी। बोलो ये बात सबको क्लियर है? बोलो बेटा ये बात सबको क्लियर है? ई, ई और वी तो सबको क्लियर हो गया होगा, ई और वी तो सबको क्लियर हो गया होगा। तो एक बात तो पक्का हो गया, ये भी नहीं ये भी नहीं। कौन बताएगा बेटा बीच वाला कौन सही सही बताएगा? बीच वाला कौन सही सही बताएगा बताओ? बीच में क्या होगा, बीच में क्या होगा पहले सही से बता तो दो बेटा, बीच में कौन सा होगा, बीच में कौन सा होगा बताओ पहले। देखो यही होता है, जितने लोग ये नाइन बोल रहे हैं ना सबकी खत्म हो गई मामला, नाइन नहीं होगा। बहुत लोगों ने सर पीट लिया होगा, सर नाइन क्यों नहीं होगा, नाइन क्यों नहीं होगा? बेटा नाइन नहीं होगा, नाइन नहीं होगा। नाइन्टी परसेंट बच्चों ने गलत आंसर दिया है, नाइन्टी परसेंट बच्चों ने गलत आंसर दिया है यहां पर।
बहुत नहीं, प्लस टू नहीं होगा बेटा। अगर प्लस टू करते, प्लस टू करते हैं तो देखो दो है, दो तीन पांच सात, सात, अगर प्लस टू लगाओगे बेटा, तीन प्लस दो ठीक है, पांच प्लस दो ठीक है, तो सात प्लस दो नौ होगा। आप ये लगाओगे तो गलत होगा। यहां तो प्लस वन ही है बेटा, यहां तो प्लस वन है, यहां तो प्लस वन है, यहां तो प्लस वन है, प्लस वन है तो आप यहां plus one plus two plus two plus two, कोई लॉजिक ही नहीं बनता बेटा। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है पहले यह बताओ। हां, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है बेटा पता है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है बेटा, दो। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन लिख देगा बेटा? सारे अभाज्य संख्या जल्दी से लिखिए, यहां से स्टार्ट होने वाला। सबसे छोटी अभाज्य संख्या बेटा दो होता है, दो। हाँ दो। दो के बाद कौन सा आता है बेटा? दो के बाद कौन सा आता है? दो के बाद बेटा वन अभाज्य संख्या होता है। देख रहे हो ना विनोद यहां क्या हाल है लड़कों का बेटा। वन ना ही भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है। वन ना ही भाज्य संख्या है बेटा ना ही अभाज्य संख्या है। सबसे, अरे वन तो भाज्य भी नहीं है बेटा, अभाज्य भी नहीं है। दो के बाद होता है बेटा तीन, तीन के बाद होता है पांच, पांच के बाद होता है बेटा सात, सात के बाद होता है ग्यारह, ग्यारह। तो बेटा यहां पर ग्यारह आंसर आएगा, ग्यारह। बोलो ये बात आपको समझ में आ गई है? अगर समझ में आ गई है तो ओके रिपोर्ट है तो बेटा बताइए, जल्दी से आगे चले हम लोग, जल्दी से आगे चले बेटा। दो सात चौदह तेईस चौंतीस, देखो पहला वाला देखो दो दो बेटा सात सात चौदह चौदह बेटा तेईस तेईस, तेईस के बाद देखिए बेटा चौंतीस चौंतीस, चौंतीस, बताओ जल्दी से आंसर। तो अगर आप यहां पर देखोगे बेटा दो, दो प्लस पांच, पांच प्लस सात, सात प्लस नौ, नौ प्लस ग्यारह, ग्यारह प्लस तेरह होगा। तो चौंतीस पर तेरह, चौंतीस पर तेरह जोड़ दो बेटा, तो चार तीन सात, तीन एक चार, सैतालीस वाला होगा। पैंतालीस नहीं हो सकता बेटा, पैंतालीस नहीं हो सकता। आप बोलोगे क्यों सर? तो ये देखो बेटा पहले पांच जुड़ा है, फिर देखोगे फिर सात जुड़ा है, फिर देखोगे बेटा नौ जुड़ा है प्लस नौ, फिर बेटा ग्यारह जुड़ा है, तो ग्यारह से आगे जोड़ोगे बेटा प्लस तेरह होगा, प्लस तेरह जोड़ोगे, प्लस तेरह, प्लस तेरह बेटा यहां से प्लस ग्यारह जुड़ा है, ग्यारह। क्लियर है ये चीज? अच्छा अब आप यहां देखो z है बेटा y है, तो v के, v के पहले, v के पहले u होता है बेटा, u, u, तो v थोड़ी आएगा, v नहीं आएगा, v नहीं आएगा बेटा, ये होगा, ठीक है, क्लियर है सभी को? अच्छा अब आप एक बात सोचना बेटा, देखो अब मैं कुछ क्वेश्चन और कराऊंगा, पर कल कराऊंगा। मैं एक क्वेश्चन बेटा आपको होमवर्क दे रहा हूं, मैं एक क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूं और देखूंगा बेटा कौन कौन इसका आंसर देगा, कौन कौन इसका आंसर देगा। तो ये रहा बेटा होमवर्क, और क्या रीजन है ये जरूर बताइएगा कमेंट करके बेटा, ये आपको मैं होमवर्क दे रहा हूं, कमेंट करके बताइएगा, ठीक है बेटा। तो आई मुझे लगता है बेटा सेशन आपको समझ में आया होगा। आज की चीजें भी जो है, कल बेटा कल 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 बहुत हाई लेवल के अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराऊंगा, हाई लेवल के अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है बेटा कल मैं कराऊंगा, ठीक है। तो ये आपको होमवर्क दे रहा हूं, कमेंट करके बेटा इसका आंसर बताइएगा, सोचिएगा, दिमाग में जोर डालिएगा आंसर इसका क्या होगा, ठीक है, ठीक है। चलिए बेटा all the best, thank you, जय हिंद बच्चों, जय हिंद।